सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो क्या हाल है आप सबका? तो यार आज हम एक बार फिर से बात करेंगे बॉलीवुड की एक और ऐसी चमत्कारी बुढ़े के बारे में जिसे देख करके हॉट एंड सेक्सी लड़कियां आज भी अपना दिल किसी चप्पल के माफिक इसके सुनहरी गांड जैसी मुंह पर बड़े ही प्यार से फेंक के मारती है, और जिसने 64 साल की उम्र में भी ट्विटर पर अपना डीपी 36 का लगा कर रखा है ताकि ये वही हॉट एंड सेक्सी लड़कियों का ऑनलाइन चूतिया काट सके। मैं बता रहा हूँ ये वही बुढ़ा है जो रात 2 बजे के बाद Instagram पर लड़कियों को वीडियो कॉल रिक्वेस्ट भेजता है, वो भी सस्ता वाला विग पहनकर। तो लड़कियां सावधान रहे, सतर्क रहे और इस भोसड़ी वाले से बच के रहे।
धन्यवाद और नमस्कार।
तो हमारे महेश भोसड़ी वाले से इंस्पायर्ड इस जंगली भालू रूपी इंसान बॉलीवुड वाले बोनी कपूर के नाम से जानते हैं, जो पेशे से एक फिल्म प्रोड्यूसर और शक्ल से एक निहायती चूतिए है। और बॉलीवुड की कुछ गोल्ड डिगर लड़कियां इसे प्यार से मनी कपूर भी बुलाते हैं, क्योंकि शक्ल हो या ना हो लेकिन पैसा बहुत है बुड्ढे पे।
सही पकड़े हैं।
तो बोनी कपूर ने अपनी लव लाइफ ब्रैकेट चूतिया पे वाली जिंदगी 1983 से शुरू किया, जिस साल इन्होंने मोना सुरबे नाम की एक लड़की से शादी किया। और हमारे भाई साहब ने अपने इस अकाउंट से 2 विड्रॉल्स भी किए, जिसमें से एक है गधों की पहचान ओवर एक्टिंग की दुकान मिस्टर Arjun Kapoor, और दूसरे से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो कि ये हमारे महेश भोसड़ी वाले से इंस्पायर्ड है, तो इनका सड़क छाप दिल भी एक लड़की के ऊपर कहाँ टिके रहने वाला था, इसीलिए ये अपना बदबूदार दिल श्रीदेवी को दे बैठे, जो उस जमाने में मिथुन चक्रवर्ती की गर्लफ्रेंड हुआ करती थी। और ये जंगली भालू शादीशुदा होने के बावजूद भी श्रीदेवी से मिलने चला जाता था। चाचा मैं तो आपको बस चूतिया समझता था, आप तो टॉप लेवल के हरामी भी निकले। लेकिन उस टाइम श्रीदेवी से मिल पाना बहुत मुश्किल था, क्योंकि तब ये इंडिया की टॉप सेलिब्रिटीज में एक थी। इसीलिए हमारे जंगली भालू ने एक सस्ता जुगाड़ लगाकर श्रीदेवी को एक फिल्म ऑफर किया और मैडम मान भी गई। लेकिन इस बात से हमारे भालू के भाई यानी श्री श्री झकास को बहुत गुस्सा आया, क्योंकि श्रीदेवी ने उस मूवी को करने के लिए 10 लाख रुपए डिमांड किया था और इसने खुशी खुशी 12 लाख रुपए दे दिए। और उस दौरान श्रीदेवी की माँ बीमार भी थी, तो उन दोनों के लिए अमेरिका का टिकट भी कटवाया और हॉस्पिटल का पूरा खर्चा भी उठाया। तो इन्हीं सारे चीजों के चलते इन दोनों भाइयों के बीच में काफी गुत्थम गुथाई भी हो चुका है। लेकिन हमारे श्री श्री झकास को कहा पता था कि ये पेमेंट्स मूवी के लिए नहीं कोई और ही चीज के लिए किया जा रहा था। एट the end 1996 में ये दो नादान सुअर एक हो जाते हैं, मतलब ये दोनों आपस में शादी कर लेते हैं और ये बेचारी बस खड़े खड़े तमाशा देखती रहती है, क्योंकि हमारी श्री देवी जी शादी से पहले ही 7 मंथ प्रेग्नेंट हो चुकी थी। तो इन हालात में इन्होंने अपना कदम पीछे लेना ही बेहतर समझा, जो कि एक अच्छे इंसान होने की निशानी है, और बोनी कपूर से अपने आप ही अलग हो जाती है। एंड 2012 में कैंसर की वजह से इनका डेथ हो जाता है। अब मैं हमारी इस आंटी से बस यही सवाल पूछना चाहता हूँ कि बहुत मजा आया होगा ना एक शादीशुदा आदमी के साथ लूडो खेल के प्रेग्नेंट हो जाने में और एक हंसते खेलते फैमिली का लौड़े लगा देने में। अबे माना बुड्ढा हमारा पैदाइशी चूतिया है, बट इसका मतलब ये तो नहीं बनता कि तुम भी उसे ग्रीन सिग्नल ही दे दो। खैर छोड़ो यार, इस औरत को हम इग्नोर करते हैं क्योंकि 2018 में इनका भी डेथ हो चुका है और मैं नहीं चाहता कि एक ऐसी डेड इंसान के बारे में हम ज्यादा बात करें। बट यार हम जो भी कह लें, लेकिन इस बात से हमें 100% एग्री करना पड़ेगा कि अगर इस दुनिया में ट्रू लव अभी भी एडजस्ट करता है तो वो यही है, क्योंकि इसने मिथुन चक्रवर्ती को छोड़कर इससे शादी किया पैसों के लिए और इसने अपनी हवस बुझाने के लिए एक गोल्ड डिगर से शादी कर लिया। अब तुम ही बताओ ये प्यार नहीं तो और क्या है?
ये तो टट्टी है।
तो अपने इस दूसरे अकाउंट से भी हमारे जंगली भालू ने 2 विड्रॉल्स लगा चुके हैं, जिसमें से एक है हवलदार जानवी कपूर और दूसरे से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। तो टोटल कितने बच्चे हुए? 1, 2, 3, 4। मतलब इसने भी हमारे महेश भोसड़ी वाले की तरह भारत की पॉपुलेशन बढ़ाने में बहुत सही कंट्रीब्यूशन दिया है और इस कंट्रीब्यूशन के लिए इसके मुंह।